नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे डीबीटी प्लस npci से बैंक खाता कैसे लिंक करना है। इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। डीबीटी से प्लस npci से बैंक खाता आप लिंक कर सकते हैं। 24 घंटे के अंदर आपका बैंक खाता npci से और डीबीटी से लिंक हो जाएगा। तो कैसे आपको लिंक करना है, हम आपको 2024 का नया तरीका बताते हैं, जिससे आप 24 घंटा के अंदर अपना बैंक खाता को डीबीटी प्लस npci से लिंक कर सकते हैं। तो ये जो आपको तरीका हम बता रहे हैं बिल्कुल जेन्युइन तरीका है। इस तरीके से आप आसानी से अपने बैंक खाता को डीबीटी से लिंक कर सकते हैं। ये जो तरीका है ये ऑल बैंक के लिए है, ऐसा नहीं कि हम आपको एक बैंक के बता रहे हैं, आपको ऑल बैंक के लिए तरीका काम करेगा। तो सबसे पहले करना क्या है, आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। उसके बाद यहाँ से एक ऐप डाउनलोड करना है। आपको सर्च करना है डीबीटी, आपको लिखना है और सर्च करना है। उसके बाद आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों ये ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। अब आप लोग कहेंगे कि ये आप ऐप जो है डीबीटी कर्नाटका लिखल है, लिखा हुआ है। तो दोस्तों इससे आपको काम नहीं है, आपको यहाँ पे सबसे पहले इसको डाउनलोड करके ओपन करना है और यहीं से आपका काम होगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद इसको अलाउ कीजिएगा। अलाउ करने के बाद आपको अपना यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर, उसके बाद टर्म कंडीशन एक्सेप्ट कीजिएगा और गेट ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम आधार कार्ड का नंबर टाइप कर लेते हैं, कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे और गेट ओटीपी पे हम क्लिक करते हैं। ठीक है, आपके मोबाइल नंबर पे वन टाइम ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पे देख के आपको ओटीपी वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए ओटीपी हमारा दूसरा नंबर है, उसमें देखकर ओटीपी हम टाइप कर लेते हैं। ओटीपी टाइप करने के बाद आपको एक एम पिन सेट कर लेना है अपने हिसाब से, कुछ इस तरीके से। एम पिन देख सकते हैं, हमने यहाँ पे इस तरीके से एम पिन को सेट कर लिया है। उसके बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपका पूरा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। डिटेल पूरा आपका यहाँ पे आ जाएगा, नाम पता सब कुछ यहाँ पे आ जाएगा। इसको आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर दे के ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों इसको बैक करना है। ठीक है, इसको सारे चीज़ भर देना है, एक नंबर भर के यहाँ पे इसको ओके कर दीजिएगा, सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद आपको बैक करना है। ठीक है, बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा। उसके बाद अपना नाम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा इस तरीके से, और आपने जो एम पिन बनाया है यहाँ पे टाइप कीजिएगा और लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको जो भी डीबीटी थोड़ा डीबीटी के माध्यम से जो भी आपको पैसा मिलता है यहाँ पे पेमेंट स्टेटस आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं कि बैंक खाता डीबीटी से कैसे लिंक करना है npci से। तो सबसे पहला काम आपको ये वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड का नंबर टाइप करना है। जो भी आधार कार्ड है उसका नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है।
तो यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर टाइप करने के बाद आपको जो है सीडिंग स्टेटस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये जो है npci से लिंक है, आप देख सकते हैं एक्टिव है, उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक है, लिंक है, ठीक है। तो अगर आपका लिंक यहाँ पे नहीं है, कोई भी बैंक नहीं शो कर रहा है, या फिर आपको चेंज करना है, इसको आप बदलना चाहते हैं और फिर नया को लिंक करना चाहते हैं, या फिर आपका लिंक नहीं है इसको चेंज करना चाहते हैं, तो कैसे करना है। आपको चेंज करने के लिए सबसे पहले इसको कट करना है। उसके बाद आपको गूगल ओपन करना है। गूगल में आपको सर्च करना है आधार सीडिंग, डबल ए आधार और seeding S E double E D I N G seeding आपको लिखना है। और यहाँ पे एक एप्लीकेशन है, देख सकते हैं, ये जो पीडीएफ है इसको डाउनलोड करना है अपने मोबाइल में। सबसे पहले इसको डाउनलोड करने के बाद ये ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ये जो है एप्लीकेशन डाउनलोड हो गया है, देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको करना क्या, ध्यान से समझ लीजिएगा। इस जो पीडीएफ आप देख रहे हैं, सबसे नीचे जो लास्ट वाला तीन नंबर का जो है, इसको जीरोक्स निकाल देना, ठीक है। किसी भी दुकान पे जाना है, इसका जीरोक्स आपको निकालना है और एक पेन लेना है। पेन लेने के बाद इसमें भरना होगा डिटेल, जैसे कि सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ पे ब्रांच का नाम, बैंक का नाम, अकाउंट नंबर, अपना नेम लिखना है और यहाँ पे अकाउंट नंबर लिखना है। उसके बाद यहाँ पे डेट आपको लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है अपना, ठीक है। उसके बाद npci से जो आप लिंक कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर और फिर यहाँ पे अकाउंट नंबर, ठीक है, सारी चीज़ें आपको अच्छे से भर लेना है। और यहाँ पे फिर से आपका अपना सिग्नेचर करना है, अपना नाम लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, email ID, Aadhaar photo copy यहाँ पे इसके साथ लगा देना है और आधार फोटो कॉपी इसके साथ लगा देना है। और फिर आपको जो है यहाँ पे सब कुछ भरने के बाद इसके साथ आधार कॉपी फ़ोटो कॉपी लगाने के बाद आपको जो भी बैंक है, जैसे कि एसबीआई बैंक है, पीएनबी बैंक है, किसी भी बैंक में आपका खाता है तो उस ब्रांच में जाके जमा करना है। इसको ग्राहक सेवा केंद्र में जमा नहीं करना है, इसको मेन ब्रांच में ले जा कर के जमा कर देना है। ले जाकर जमा कीजिएगा तो आपका जो है npci से और डीबीटी से लिंक हो जाएगा। और अगर आप चेंज करना चाहते हैं फिर भी आपको यही प्रोसेस है, इस फॉर्म को अच्छे से भरना है। भरने के बाद इसको जमा कर देना है। अगर आपको जो है इसका फॉर्म भरने में कोई ऐसी समस्या आता है तो आप जो है ग्राहक सेवा केंद्र होता है उससे जाके संपर्क कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है कुछ टिक मार्क लगाना होता है, यहाँ पे देख सकते हैं option for receiving DBT benefit, आपको जो है किस किस के लिए आपको जो है यहाँ पे लिंक करना है। तो देखिए यहाँ पे मैं भरने का तरीका बताता हूँ। यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर लिख दीजिएगा तो आपका npci से पहला स्टेप हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा स्टेप में बता रहा है कि हाँ आई ऑलरेडी हैव अकाउंट, तो यहाँ पे भी आपको अपना अकाउंट नंबर लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे जो है बैंक नंबर, यहाँ पे जो है अपना अकाउंट नंबर लिख देना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे अकाउंट नंबर और अनदर बैंक अकाउंट नेम, उसके बाद नंबर। तो इसमें बता रहा है कि अनदर बैंक, जैसे कि इसमें अगर आपको चेंज करना है तो कौन सा पहले से लिंक था, तो यहाँ पे उस बैंक का नाम और उसका अकाउंट नंबर देना है। और नया जो आप लिंक कर रहे हैं, नया वाला खाता को अगर आप चेंज कर रहे हैं तो यहाँ पे उसका खाता संख्या लिखिएगा, अकाउंट नंबर, उसका बैंक का नाम आपको लिख देना है, ठीक है। इस फॉर्म को थोड़ा सा अच्छे से भर लेना है, समझ लेना है और डीबीटी NPCI से लिंक हो जाएगा आपका बैंक खाता। तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, ये वाला एप्लीकेशन, इससे आपको चेक कर लेना है। डीबीटी एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा, इसे चेक करना है कि आपका लिंक है कि नहीं है। अगर लिंक है और चेंज करना चाहते हैं या फिर कोई भी बैंक अकाउंट लिंक नहीं है तो आप जो है कोई भी लिंक नहीं है तो भी आपको वही फॉर्म भरना है, चेंज करना है तो भी आपको वही फॉर्म भरना है, इसको ब्रांच में जमा कर देना है। आपका बैंक खाता डीबीटी से लिंक हो जाएगा, NPCI से लिंक हो जाएगा और आपको बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा है मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। और ये जो चेक करने का तरीका हमने आपको नया बताया है, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं।